चक्रवाती तूफान निवार तेजी से तमिल नाडू की तरफ बढ़ रहा है 25 नवंबर को इसके तट से टकराने की आशंका जताई जा रही है आंधर प्रदेश के अधिकांश जिलों में भी भारी बारिश की चेतावनी के बाद हाई अलट पर रखा गया है तमिल नाडू की तरफ तेजी से बढ़ रहे भीशन चक्रवात निवार के 25 नवंबर को तट से टकराने की आशंका है इस दोरान 120 किलोमीटर प्रती गंटे की रफ्तार से हवा चलेगी फिलहाल चेन्नई के कई हिस्सों में बारिश शुरू हो गई है तूफान के खत्रे को देखते हुए पूरे पुद्दू चेरी में आज रात 9 बजे से 26 नवंबर की सुबह 6 बजे तक एतिहातन धारा 144 लगाई जाएगी इस दोरान केवल दुकाने और प्रतिष्ठान बंद रहेंगी केवल दूद पेट्रोल स्टेशन और फॉर्मेसियों को संचालित करने की अनुमती रहेगी वहीं आंदर प्रदेश में भी प्रमुक्विभागों को तट्यय एवं रॉयल सीमा शेत्रों के अधिकांस जिलों में अगले तीन दिनों में भारी बारिश की चेतावनी के बाद हाई अलर्ट पर रखा गया है चक्रवात निवार की स्थिती को लेकर पीम मोदी ने तमिलाडू के मुख्य मंत्री और पुद्दू चेरी के मुख्य मंत्री से बात की है पीम ने केंदर की तरफ से हर संभाव मदद करने का श्वासन दिया है राजसरकार ने साथ जिलों में अंतर जिला बस सेवाई निलंबित कर दी गई है कुछ जिलों में ट्रेने भी आनशिक या पूरी तरह रद कर दी गई है आंधर प्रदेश, तमिल लाडू और पुद्दू चेरी में एंडी आरेफ की कुल 30 टीमों को तैनात किया गया है भारतिय मौसम विभाग की ओर से जारी एक बुलिटिन में कहा गया है कि बंगाल की घाडी में दक्षिन पश्चिम तथा दक्षिन पूर्व में बना निम्न दाव सोमवार को साड़े ग्यारा बजे पुद्दू चेरी से 520 किलो मीटर पूर्व दक्षिन पूर्व तथा चेनने से 560 किलो मीटर दक्षिन पूर्व में स्थित्ता और यह 11 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से पश्चिम उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ रहा है अगले 24 घंटे में इसके ओर तिवर होकर चकरवात में बदलने की पूरी संभावना है यह तमिलाडू और पुदुचेरी के तटो से 25 नवेंबर को दोपहर करई काल तथा मामलापुरम के बीच 100 से 110 किलोमीटर प्रती घंटे की गती से टकरा सकता है और इसकी गती बढ़कर 120 किलोमीटर प्रती घंटे तक हो सकती है झाल झाल आज़े ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद जे बीडी बैंक्वेट्स लाए है इंक्रेड़ मारिच पलेस राज़ गराना और फिनेस्ट बैंक्वेट्स आज़ जे बैंक्वेट्स लुट्धी बैंक्वेट्स अंटर्प्राइब